क्लास टू चेप्टर टू भालू में खेली फुटबोल सतियों का मोसं था सुबा का वक्त चारों और कोहरा ही कोहरा एक सेर का बच्चा सिमट का गोल मटल बना जामून के पेर के नीचे सोया हुआ था इधर भालू साहब सेर पर निकल तो आएं थे लेकिन पस्ता रहे थे तभी उनकी मज़र जामून के पेर के नीचे परे आँखे फैलाए अकल दोराए आह फुटबोल सुचा चलो इससे खेल कर कुछ गर्मी हासिल की जाए आओ देखा नताओ भालू जी ने पेर से उच्छाल दिया सेर के बच्ची को हर बड़ी में सेर का बच्चा दहारा और फिर पेर की एक डाल पकर ले मगर डाल तूट गए भालू शाहाब जल्दी मामन समझ गए पस्ताएं लेकिन अगले ही पल दोरकर फूलती से दोनों हाथ बढ़ाएं और सेर के बच्चे को लपक लिया अरे यह क्या सेर का बच्चा फिर शे उच्छानने के ले कर रहा था एक बार फिर भालू दादा ने उच्छाला दो बार तीन बार फिर बार बार ही होने लगा सेर के बच्चे को उच्छालने ये मज़ा आ रहा था परम तो भालू ठक कर परिशन हो गया था ओह किस आफ़त में आफ़ता बार भी बार उच्छालते ही भालू ने घर की और दोर लगाए और गायब हो गया अब की बार सेर का बच्चे धराम से जमीन पर आ गया डाल भी तोट गई तभी मा ली वहा आया और शेर के बच्ची पर परस करा डाल तोर दी पेर के लाओ हर जाना शेर के बच्ची ने कहा ज़र थीक तो हो लो माली ने कहा थीक है मैं अधि आता हूँ माली के बच्चा भी 9-11 हो लिया बसनी सोचा, जयां बची, तुना कुपाई